हेलो दोस्तों, मेरा नाम है disha bisht गौड़ और आप देख रहे हैं JagranJosh डॉट कॉम। और इस वीडियो में आज हम आपको बताने वाले हैं कुछ Current Affairs के क्वेश्चंस और क्या क्वेश्चंस बनाए जा सकते हैं और उनके सही जवाब क्या होंगे, उनके बारे में भी बात करेंगे। साथ ही इस वीडियो के एंड में एक सवाल आपको देंगे जिसका जवाब आपको हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर देना होगा। तो चलिए शुरू करते हैं पहले सवाल के साथ।
पहला सवाल है, when is infantry day observed in India? Bharat में पैदल सेना यानी इन्फेंट्री दिवस कब मनाया जाता है? इसका सही जवाब है 27 अक्टूबर। हर साल 27 अक्टूबर को इन्फेंट्री डे इंडिया में मनाया जाता है। ये इसीलिए मनाया जाता है क्योंकि जम्मू और कश्मीर में पहले भारतीय पैदल सेना के सैनिकों के उतरने के उपलक्ष्य में। आपको ये भी बता दें कि ये जो टीम थी ये, अ, पाकिस्तानी आक्रमणकारियों से भारतीय क्षेत्र की रक्षा कर रही थी। इन्फेंट्री डे 2022 ये सेलिब्रेट करता है भारतीय सैनिकों के साहस और वीरता का जश्न, जो चुनौतीपूर्ण मिशन का हिस्सा थे। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। अगला सवाल है, who has been awarded the 2022 Sakharov prize for freedom of thought? इसका सही जवाब है यूक्रेनियन पीपल, यानी विचार की स्वतंत्रता के लिए 2022 सखारोव पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया, और ये थे यूक्रेन के लोग। जब रूस का आक्रमण हुआ था उसके खिलाफ उन्होंने लड़ाई लड़ी थी और यूक्रेनी लोगों को उनके लोकतंत्र, स्वतंत्रता और कानून के शासन की रक्षा के लिए सम्मानित किया गया है। उनको इसलिए अवार्ड मिला है safeguarding their democracy, freedom and rule of law. Sakharov prize 2022 इनको मिला है यूरोपीय संसद द्वारा, और यूरोप के लिए उन्होंने अपनी जान भी जोखिम में डाली थी। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। अगला सवाल है, which state has been recently declared as 100% Har Ghar Jal state? कौन सा राज्य ऐसा है जिसको 100% हर घर जल राज्य घोषित किया गया है? इसका सही जवाब है सी गुजरात। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गुजरात को 100% हर घर जल घोषित किया है और ये भारत में स्कूलों और आंगनवाड़ी केंद्रों में नल का साफ पानी उपलब्ध कराकर बच्चों के स्वास्थ्य और कल्याण को सुनिश्चित करने के लिए प्रधानमंत्री ने 100 दिन का कैंपेन चलाया था और इस कैंपेन का जो मोटो था वो था no one is left out, यानी कोई भी छूटा नहीं है। और इस प्रकार से हर घर को उसकी सामाजिक आर्थिक स्थिति, चाहे वो अमीर हो गरीब हो, सोशियो इकोनॉमिक स्टेटस के बावजूद ये चीज सुनिश्चित करनी थी। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। Minicoy Thundi beach and Kadmat beach have recently received blue flag certification. Both the beaches are situated in which Indian state और यूनियन टेरिटरी? मिनिकॉय थुंडी बीच और कदमत बीच को हाल ही में ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन मिला है। दोनों समुद्र तट किस भारतीय राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है? इसका सही जवाब है बी लक्षद्वीप। मिनिकॉय थुंडी बीच और कदमत बीच ने ब्लू फ्लैग प्रमाणन प्राप्त करके ब्लू बीच की प्रतिष्ठित सूची में प्रवेश किया है। ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन मिला है, जिसके बाद उनको वो इस लिस्ट में आ गए हैं जिसमें ब्लू बीचेस होते हैं। दोनों समुद्र तट लक्षद्वीप में स्थित है। जो लेटेस्ट एडिशन हुआ है इसने अब इंडिया के जो बीचेस हैं ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन में अब 12 हो चुके हैं। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। COP 27, the 27th annual UN meeting on climate will be held in which country? COP 27 जलवायु पर संयुक्त राष्ट्र की 27वीं वार्षिक बैठक किस देश में आयोजित की जाएगी? इसका सही जवाब है सी इजिप्ट। जलवायु पर संयुक्त राष्ट्र की 27वीं वार्षिक बैठक कॉप 27 6 नवंबर से 8 नवंबर 2022 तक होगी और ये होगी मिस्र में यानी इजिप्ट में, जहां पे शर्म अल शेख एक जगह है, वहां पर ये मीटिंग होगी, ये कॉन्फ्रेंस होगी। ये पांचवी बार होगा जब अफ्रीका में जलवायु सम्मेलन की मेजबानी की जा रही है। सम्मेलन में भाग लेने के लिए 200 से ज्यादा देशों को आमंत्रित किया गया है। अब बात करते हैं पिछले वीडियो के सवाल की। पिछले वीडियो में हमने आपसे सवाल पूछा था कि which state has won the first position in Pradhan Mantri Awas Yojana urban award 2021। किस राज्य ने प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी पुरस्कार 2021 में पहला स्थान जीता है? और इसका सही जवाब है सी उत्तर प्रदेश। इस वीडियो के आखिर में आपसे सवाल पूछ रहे हैं जिसका जवाब अगर आपको पता होगा आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख के दे सकते हैं। सवाल है, Who has been named the captain of the Indian hockey team for FIH Pro League 2022-2023? FIH Pro League 2022-23 के लिए भारतीय हॉकी टीम का कप्तान किसे बनाया गया है? इसके ऑप्शंस हैं A Harmanpreet Singh, B Manpreet Singh, C Mandeep Singh, D Gurjant Singh. इसका सही जवाब अगर आपको पता होगा हम इन कमेंट बॉक्स में लिख के दे सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसको लाइक जरूर कीजिए, साथ ही साथ अपने दोस्तों के साथ भी इसको शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।